हेलो दोस्तों, मैं प्रतीक आपका दोस्त स्वागत करता हूं हमारे चैनल Info To Inspire में। पिछले कुछ दिनों में दुनिया जूझ रही है corona के जंग से, वही इंडिया में कुछ अलग ही चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको शायद अंदाजा लग गया होगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। तो दोस्तों, बात शुरू हुई tiktok और आमिर सिद्दीकी के एक वीडियो से, और उस वीडियो में उन्होंने YouTube और यूट्यूबर्स के बारे में बड़ी-बड़ी बातें बोल दी। और लो दोस्तों, छिड़ गई जंग। वीडियो जल्दी ट्रेंडिंग हो गई और यूट्यूबर्स की गुस्सा काफी बढ़ा गई। बहुत सारी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई, बहुत सारे हेट्स, बहुत सारी कमेंट्स और बहुत से ब्लॉग्स उस पर बनना शुरू हो गए। और आखिर में दोस्तों, carryminati ने उस वीडियो पर अपना एक रोस्ट वीडियो बना दिया। वीडियो अपलोड करते ही दोस्तों पूरी इंडिया में तहलका मच गया। carryminati की उस वीडियो ने सारे वीडियोस को पीछे छोड़ दिया और एक ही दिन में सारे के सारे रिकॉर्ड्स तोड़कर इंडिया की ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे ट्रेंडिंग वीडियो बन गई। बहुत सारे क्रिएटर्स जिनका सपना होता है कि हमारे इतने व्यूज आए, उससे कई ज्यादा कमेंट्स carryminati की वीडियो पर आई है। दोस्तों, जहां पूरी दुनिया की नजर corona पर थी, कैरी भाई के कुछ अलग ही जलवे थे। carryminati के एक वीडियो से सारी दुनिया की नजर corona से हटकर carryminati के वीडियो पर आ गई। पर दोस्तों, क्या आप जानते हैं YouTube और tiktok में असली बाप कौन है? तो आइए दोस्तों, सबसे पहले YouTube और tiktok के बारे में कुछ डिटेल्स लेते हैं। दोस्तों, YouTube फरवरी 2005 में जावेद करीम, चाड हर्ली और स्टीव चेन ने शुरू किया था और एक ही साल की कंपनी की ग्रोथ को देखकर गूगल ने YouTube को 1.65 बिलियन में खरीद लिया। उसी तरह tiktok 2016 चाइना में जियांग यिमिंग ने शुरू किया। tiktok का उस टाइम का मेन कॉम्पिटिटर म्यूजिकली ऐप था। तो tiktok की कंपनी बाइटडांस ने करीब वन मिलियन डॉलर में म्यूजिकली को खरीद लिया और अपने मेन कॉम्पिटिटर को खत्म कर दिया। उसके बाद दोस्तों tiktok काफी ज्यादा ग्रो करने लगा। आइए अब देखते हैं YouTube और tiktok के डाउनलोड्स के बारे में। इस tiktok और YouTube के मैटर से पहले tiktok पे लगभग 200 करोड़ से भी ज्यादा डाउनलोड्स हो गए थे और YouTube के करीबन 500 करोड़ से भी ज्यादा डाउनलोड्स हुए थे। tiktok का अगर ग्रोथ रेट देखें तो YouTube से कई ज्यादा था। एक महीने पहले की ही बात है, tiktok के तकरीबन 7 करोड़ से ज्यादा डाउनलोड्स हुए थे। और दोस्तों, tiktok के सबसे ज्यादा यूजर अपने इंडिया से ही है। इतनी अच्छी ग्रोथ होने के बावजूद tiktok को 18 प्लस कंटेंट होने के कारण मद्रास हाईकोर्ट ने इंडिया में पूरी तरह बैन कर दिया था। tiktok ने अपने ऐप में 18 प्लस पॉलिसी और कंटेंट में कुछ सुधार करने के बाद फिर से अपील की और इस बैन को हटा दिया गया और tiktok फिर से बहुत तेजी से ग्रोथ में आने लगा। पर पिछले कुछ दिनों के अनुसार corona ने पूरी दुनिया पर अटैक किया है। पूरी दुनिया में सभी corona के अटैक से परेशान हैं।
पूरी दुनिया में सभी corona के इस अटैक को चाइना को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं और चाइना इस आरोपों से साफ इनकार कर रही है। और उसी विषय पर चलते विवादों ने इंडिया में चाइना की सभी चीजों को ज्यादातर परहेज कर दिया है और उसी के बाद लोगों की tiktok की लोकप्रियता में गिरावट आने लगी है। लोगों के मन में गुस्सा बढ़ रहा था और कुछ कंट्रोवर्शियल वीडियोस के बाद इस गुस्से को आग लगा दी। carryminati के एक वीडियो के बाद से ही लोगों ने tiktok को अपने मोबाइल से हटाना शुरू कर दिया। पिछले कुछ दिनों में ही tiktok के यूजर्स दो मिलियन से घटकर वन मिलियन पे आ चुके हैं और सिर्फ तीन दिन में tiktok की रेटिंग 4.5 से लेकर सीधे घटकर दो पॉइंट पे आ चुकी है। इंडिया में अभी tiktok ban होने को लेकर कई सारे कैंपेन्स भी चल रहे हैं। कई सारे टिकटॉकर्स ने खुद अपने tiktok अकाउंट्स को बंद कर दिया है। दोस्तों, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। ये सब सुनकर दोस्तों आपको ये तो पता चल ही गया होगा कि इन दोनों प्लेटफॉर्म में से KAUN HAI ASLI BAAP। तो दोस्तों, आपको किस टॉपिक्स पर वीडियो देखना पसंद है आप हमें जरूर बताएं, हम उस पर वीडियो जरूर बनाएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा हौसला बढ़ाएं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही किसी ट्रेंडिंग और एजुकेशनल टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए बाय दोस्तों।